हर हर महादेव, देवों के देव महादेव जी के चरण में प्रणाम, भोले दानी के चरण में प्रणाम। मेरा प्रणाम स्वीकार हो, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गुरु भाई बहन, मैं एक कथा सुनाने जा रही हूँ। एक कथा रानी और एक कुत्ती का बच्चा से है। कुत्ती के बच्चा वो बेचारी शिव भक्त थी। एक राजा था, उसका कोई संतान नहीं था और बारह साल उसका शादी का हो चुका था। राजा निराश हो चुके थे। उनको लगता था मुझे संतान नहीं होगा। बेचारा थक चुके थे हर चीज़ से। उन्हें सब जवाब दे चुका था कि आपका संतान नहीं होगा। एक दिन का बात है, राजा साहेब बाजार जा रहे थे और बाजार जाते समय अपने रानी से पूछे, रानी साहब हम बाजार जा रहे हैं, आपके लिए क्या ले आएंगे? रानी बोली, महाराज क्या बतावें, मेरे लिए कुछ नहीं लाइएगा। राजा बोले, नहीं रानी, कुछ तो बता दीजिए जिसमें आपको भी अच्छा लगे और मुझे भी। रानी सोची और बोली, जाइए मेरे लिए एक कुत्ती का बच्चा लेते आइएगा। राजा बोले, हाँ ये क्या? बोले रानी, ये क्या कीजिएगा? बोले, नहीं मेरे लिए वही चाहिए, मुझे मनोरंजन चाहिए, क्योंकि मुझे तो संतान है नहीं। राजा सोचे ठीक है। वो बेचारा बाजार गए, सारा सामान खरीदे, लास्ट में एक कुत्ती का बच्चा खरीद लिए। खरीद के ला के रानी को दे दिए। रानी उसको रखने लगी, पोसने लगी। लेकिन वो जो कुतियाँ थी वो बेचारी रानी को पैर हाथ सब दबाया करती थी। रानी के बर्तन कपड़ा सब धोती थी, जैसे लगता था कि इसका बच्चा है। राजा रानी से प्यार नहीं करते थे क्योंकि इनका संतान नहीं था। उनको सोच था कि हम दूसरी शादी कर लेंगे। और जब दूसरा शादी का शोर कर दिए कि हम दूसरा शादी करेंगे, तो कुतियाँ बोली रानी से, रानी ये अन्याय हो रहा है, राजा गलत कर रहे हैं, वो क्यों शादी करना चाहते हैं, हम ऐसा नहीं होने देंगे। बेचारी रानी बोली, देखो जहाँ है वहीं रहो, वो कर रहे हैं तो करने दो। पर कुतियाँ बेचारी सोची, नहीं ये गलत है। वो शंकर भगवान के मंदिर गई और जाके आराधना की, महाराज राजा गलत कर रहे हैं, ऐसा होगा तो अनर्थ हो जाएगा।
और जाके राजा से बोले, महाराज रानी का बहुत ज़्यादा तबीयत खराब है। राजा बोले, क्या हुआ है? बोले, महाराज ये तो मुझे नहीं पता, पर जाके रानी से पूछिए। और जब राजा रानी के महल में आने लगे तो रानी को सुला दी बेचारी कुतिया बिस्तर पे और बोली, रानी आप बोलिए मुझे बहुत तबीयत खराब है, मैं बीमार हूँ। रानी वैसा ही की। राजा आए, पूरे रात उसके रूम में बिता दिए। सुबह हुआ, सुबह हुआ तो कुतिया जाके फिर से बोली राजा से, राजा साहेब रानी को उल्टी हो रहा है। राजा साहेब बोले, अच्छा डॉक्टर बुला दें। नहीं राजा साहेब, वो कुछ अलग है, इसलिए उनका तबीयत खराब है। राजा सोचे क्या हो सकता है ऐसा। आके रानी से पूछे, क्या हुआ रानी, आपको ऐसा बता रही थी कि तबीयत खराब है। रानी बेचारी बोली, हाँ महाराज मुझे ऐसा ही लग रहा है, कुछ मन अलग रहा, लग रहा है। राजा खुशी हो गए और अपने शादी को चर्चा ही ख़त्म कर दिए, दूसरा शादी का ख़त्म कर दिए कि नहीं हम शादी नहीं करेंगे। जब एक से दो माह तीन माह हो गया तो रानी के लिए कुतिया पूरा शोर फैला दी कि रानी माँ बनने वाली है। जब छः माह हो गया तो उसके पेट में बेचारी कुतिया कपड़ा ऊंचा करके बांध दी और राजा से बोली, राजा साहब रानी को कुछ करने मत बोलिए, रानी माँ बनने वाली है, आप भी जानते हैं, अगर जो किसी प्रकार का इन्हें तकलीफ हो जाएगा तो बहुत दिक्कत हो जाएगा। बेचारे राजा साहब उन्हें कुछ काम नहीं करने देते थे, नौकर चाकर से ही करवाते थे। जब नौवां महीना हो गया तो रानी रानी से बोली, महारानी आप झूठ मूठ के बोलिए कि मेरा तबीयत ठीक नहीं है, आप बोलिए कि मेरा पेट दर्द कर रहा है, आज मैं बहुत परेशान हूँ, राजा से ऐसा कहिए। और जाके कुतिया बेचारी राजा से बोली, महाराज रानी आपको बुला रहे हैं। बेचारा राजा दौड़ कर आए और बोले, क्या हुआ? रानी बोली, मेरा तबीयत ठीक नहीं है, आप किसी डगरिन को बुला लाइए। राजा तुरंत बुलाए डगरिन को।
आई डगरिन, डगरिन से झूठ मूठ बोल दी कि जाके बोल दो राजा से कि हाँ आज रानी को बच्चा होगा। कुतिया बोली जो मांगेगी वो देंगे हम, लेकिन राजा से झूठ बोलना। का करे बेचारी, झूठ बोल के बोली राजा साहेब आपका लड़का पैदा लिया है। बेचारी झूठ बोल के राजा से बताई। राजा साहब बहुत खुश हो गए। जाके कुतिया बोली महाराज आप काशी जी से ब्राह्मण ले आइए, इनको ग्रह गोचर होगा तो। भला राजा का बात था, तुरंत ब्राह्मण को बुलाएं, पतरा दिखवाएं। राजा पतरा दिखवाए तो ब्राह्मण से बेचारी कुतिया पहला ही कह चुकी थी कि तुम बोल देना कि बारह वर्ष तक नहीं देखने का है उनको। ब्राह्मण ने ऐसा ही बोले राजा से। राजा बोले क्या होगा, बारह वर्ष तो बारह दिन होगा, मेरे लिए कुछ नहीं है, संतान है तो सब कुछ है। राजा साहब जब अपना घर में भोजन के लिए आते थे तो बेचारी कुतियाँ एक बच्चा के आवाज़ में रोने लगती थी, झुनझुना लेकर बजाने लगती थी। राजा साहब रानी से बोलते थे, रानी मुझे मत देखिए, अपने बच्चे को संभालिए। उन्हें तो पता भी नहीं था कि बच्चा है या झूठा। जब बारह साल हो गया तो शादी का चर्चा फैल गया कि राजा साहब के लड़का के शादी होगा। जब शादी का चर्चा फैल गया तो पूरा देश से आने लगे उनके रिश्ता के लिए। लेकिन लड़का देखने का जिद किए। कुतिया बोली नहीं, जब लड़का को पिता नहीं देखे हैं, घर में उसको और कोई परिवार नहीं देखे हैं, जो घर में नौकरानी है वो नहीं देखी है, आप कैसे देख लीजिएगा? ऐसा नहीं हो सकता है। करना है कीजिए, नहीं करना है शादी मत कीजिए। लेकिन बेचारी कुतियाँ रोज मंदिर शिव जी के जाया करती थी और शिव जी से आराधना करती थी कि महाराज मेरा लाज रखिए, हम जो कर रहे हैं वो गलत साबित मत कीजिएगा। भगवान से प्रार्थना किया करती थी बेचारी, रोज पूजा करती थी। जब उसका शादी सेट हो गया, बिना देखे सब कोई बोले जो देखने आए थे कि राजा हैं तो राजा के जैसा ही हो गए उनके पुत्र ना, इसलिए शादी उनका सेट हो गया। बारात भी सजने का दिन आ गया। जब बारात सजने का दिन आ गया तो दो दिन पहले बेचारी कुतिया एक हलवाई के घर गई और जाके बोली हलवाई से, हलवाई भाई तुम चीनी का एक सुंदर मूर्ति बना दो।
और सुंदर मूर्ति बना दो और बना के हमको दे दो। बोले ठीक है, दे देंगे, दे देंगे मूर्ति और क्या। बोले ठीक है। मूर्ति बेचारा हलवाई उन्हें बना के दे दिए, दे दिए और मूर्ति को कपड़ा पहना दी कुतिया और डोली में बैठा दी। डोली में बैठा दी। कहार को बोली कि भाई यही लड़का है जो अपने से नहीं उठेंगे, इन्हें डोली में बैठाओ। डोली में बैठा दिए, बारात सज गया। बारात सज गया, वहाँ से चल दिए बारात, क्योंकि किन्हीं को देखने का नहीं था दूल्हा का, ऐसा बोली थी। पूरा झकल झकल था। जब झाँक के वहाँ से लेके निकला था, डोली आगे बढ़ा कुछ दूर तो एक देवी माँ का मंदिर था, वहाँ पर शंकर जी का भी मंदिर था। बोली जाके देवी मंदिर में रख दो भाई। देवी मंदिर में जाके कहार रख दिया डोली को। और जब डोली को रख दिया तो कहार के बेचारी कुतिया बोली कि भाई ये जो दूल्हा है इनको पकड़ के मंदिर में रख दो। मंदिर में सब मिलके रख दिए और सब मिलके रख दिए तो वो तो चीनी का मूर्ति था, उसमें चुट्टा पिपरी बिरनी सब कुछ लग गया और मन वो जो मूर्ति था उसको खाने लगा, खाने लगा। सब चुट्टा पिपरी बिरनी जो भी जीव जंतु थे सब मिलके खाने लगे। तो ये कुतिया पूरा चिल्ला चिल्ला के रोने लगी कि देवी मैया ये गोड़ नग लगने आया था और सब मिलके खा गए मेरा बेटा को। पूरा चिल्लाने लगी कुतिया। अब क्या करे, देवी माता शंकर भगवान दोनों विचार किए कि अब हम तो इसको जाल में फंस गए। शंकर भगवान भी बेचैन थे कि ये रोज पूजा करने आती थी और आज देवी को भी फंसा दी, अब क्या करें। शंकर भगवान के मंदिर गई झट से कुतिया और बोल रही है कि अगर जो तुम मुझे लड़का नहीं दोगे तो हम तुम्हारे मंदिर में लैट्रिन कर देंगे, बाथरूम कर देंगे, तुम्हारा मंदिर कोई नहीं आएगा, कोई नहीं पूजा करेगा। पूरा बेचारी गिड़गिड़ा रही है। देवी मंदिर और शंकर जी का मंदिर दोनों एक कर दी। दोनों मिलकर बोले कि अच्छा ठीक है, कुछ तो करना पड़ेगा। वहाँ के एक गढ़ेरी था, उसका पुत्र बीमार था। शंकर भगवान बोले, उसका पुत्र बीमार है, अब तब में है, उसको उधर मृत्यु दे देते हैं और इधर उसका जीवन प्रवेश कर देते हैं। वो गरहेरी का पुत्र जो था वो बेचारा मर गया और चिन्नी का मूर्ति जो था वो मनुष्य बन गया। शंकर भगवान का शक्ति। जब मनुष्य बन गया तो बेचारी कुतिया देखी कि अरे अरे अरे, ये तो सुंदर लड़का बन गया, राजा बन गया। कहार के झट से बुलाया और बोला, भाई बारह बरस पुर गया है, चलो यहाँ से डोली लेके चलो, दूल्हा के बैठाओ डोली में। कहार तो देखे तो चकित हो गए कि अरे अभी हम लोग सब पकड़ के ले गए थे, कुछ अलग सा लग रहा था, अब लड़का हो गया है। लेकिन कहार किसी से नहीं बताएं। वहाँ चल गया शादी के लिए बारात, जहाँ शादी सेट था। वहाँ गए, शादी हो गया, सब लोग खुश थे। वहाँ से दूल्हा दुल्हन लौट के आ गए। जब नज़दीक आए तो कुतिया घर आई बेचारी और रानी से बोली, रानी क्या देख रहे हैं आप, परछन के तैयारी कीजिए। बेचारी बोली, रानी अरे तू तो हमको मरवा देगी, क्या परछने को लिए कह रही हो, किसे परछेंगे, जो चीनी का मूर्ति बनाई है उसे? आज तो राजा जीते जी हमको मार देंगे। कुतिया बोली, महारानी मुझ पर विश्वास कीजिए, बहू और बेटे आ रहे हैं, आप उठिए तो। बेचारी रानी नहीं उठे। कुतिया परछने का तैयारी की, परछन के लिए आए, माए दाए सभी को बुलाई और डोली जब तक आ गया दरवाजे पर। जब दरवाजे पर डोली आ गया तो उधर से अंदर से रानी भी आए, देख रहे हैं कि बहू और बेटे मेरा दरवाजे लग गए हैं। परछन की, परछन करके और अंदर ले गई। अंदर ले गई और सोच रही है बेचारी रानी कि अरे यहाँ से तो कुतिया ले गई थी चीनी का मूर्ति, पर वहाँ से ऐसे कैसे? इन्हें जवाब मिल गया। भगवान अंतर्ध्यान हो गए और बोले, नहीं, जो तू सोच रही हो वही सच था, लेकिन ये जो तुम्हारे पास कुत्ती है वो मेरा सेवक थी, इसी को कृपा से तुम्हें पुत्र मिल गया है। अब तुम पुत्र वाली ही रहोगी, तुम्हारा कुल और वंश का वृद्धि होगा, ये तुम्हारा ही पुत्र है। हर हर महादेव।